साथियों भारत दुनिया में मधरब डेमोक्रेसी का गर्व अनुभव करता है डेमोक्रेसी हमारी स्रभ्यता हमारे तौर तरीकों का एक प्रकार्चे हमारी जीवन पध्धिती का एक महज हिस्सा रहा है आजादी के बाद का भारत अपनी उसी लोक्तंत्रिक विरासत को मजबूत करके आगे भड़े बाबा साहब ने इसका एक मजबूत आधार देश को दिया बाबा साहब को अब हम पढ़ते हैं समझते हैं तो हमें एसास होता है कि वो एक युनिवर्सल वीजन के व्यक्ति थे स्री किशोर मकवाने जी की किताब में बाबा साहब के इस वीजन के स्पष्ठ दर्शन होते हैं उनकी एक पुस्तक बाबा साहब के जीवन दर्शन से परिचित कराती हैं दूसरी किताब उनके व्यक्ति दर्शन पर केंद्रित है, इसी तरह तीसरी किताब में बाबा साब का राष्ट्र दर्शन हमारे सामने आता है, और चोथी किताब में उनके आयाम दर्शन को देश वाच्चियों तक ले जाएगी. ये चारों दर्शन अपने आप में किसी आधुनिक सात्र से कम नहीं है, मैं चाहूंगा कि देश के विश्व विद्यालव में, कॉलेजों में, हमारी नई पीड़ी, जादा से जादा इन पुस्तकों को और ऐसे कई पुस्तकों को भी पढ़ें, समरत समाज की बात हो, दलीत वंचीत समाज के अधिकारों की चिन्ता हो, महलाओं के उत्थान और योगदान का प्रश्ण हो, इन सभी आयमों से देश के युवाओं को बाबा साथ को जानने समझने का आउसर मिलेगा.